Hello friends, welcome to MS Study Guru. आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि आप अपना रैंक जो है All India Rank कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। पर्टिकुलरली मैं आपको जो एग्जांपल बता रही हूँ वो ugc net की बता रही हूँ कि ugc net में आप अपना रैंक जो है वो किस तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो रैंक फाइंड करने का, All India Rank find करने का फार्मूला क्या होता है, देखो जो आपका स्कोर कार्ड होता है, जो भी आपका ugc net का स्कोर कार्ड होगा, चाहे आपका ओनली नेट क्लियर है चाहे जेआरएफ क्लियर है, उसमें आपकी percentile score मेंशन होती है, ठीक है। और total number of candidates appeared कितने हुए हैं वो भी मेंशन होते हैं। एक रजिस्टर्ड कैंडिडेट्स होते हैं मेंशन और एक अपीयर्ड कैंडिडेट होते हैं, हमें अपीयर्ड कैंडिडेट लेने हैं, ठीक है। तो रैंक निकालने के लिए अगर आप percentile score जो आपकी है उसे मल्टीप्लाई कर देते हैं total number of candidates appeared से, डिवाइड कर देते हैं हंड्रेड से, ठीक है। तो इस फार्मूले के इस तरह से आप अपना रैंक जो है वो फाइंड कर सकते हैं। तो आपको जो स्कोर कार्ड आपका होता है उसमें तीन तरह की percentile score होती हैं, एक पेपर वन की होगी, एक पेपर टू की होगी एंड एक टोटल जो एग्रीगेट है वो होगी। अगर आप पेपर वन के बेसिस पे अपने सब्जेक्ट में अपना रैंक जो है वो फाइंड करना चाहते हैं तो आप पेपर वन की percentile score देख सकते हैं, पेपर टू की में करना चाहते हैं तो उसकी देख सकते हैं, एग्रीगेट करना चाहते हैं तो एग्रीगेट देख सकते हैं। अ, मेरा जो दिसंबर वाली शिफ्ट में जेआरएफ हुआ था उसके मैंने percentile score मेरे स्कोर कार्ड की क्या थी और कि, कितने नंबर ऑफ कैंडिडेट्स अपीयर्ड हुए थे दिसंबर 2019 में, वो मैंने यहाँ पे लिखे हैं। और मैं आपको यहाँ पे अपना रैंक कैलकुलेट करके बताऊंगी एग्जाम्पल के लिए। तो देखो percentile score जो मेरी थी एग्रीगेट दोनों पेपर्स की मिला के वो इतनी थी, ठीक है। पूरी की पूरी percentile score लिखनी है आपको, ऐसा नहीं है कि पॉइंट के बाद एक या दो नंबर्स ले ले, पूरी percentile score लिखी, मल्टीप्लाई बाय जितने कैंडिडेट्स अपीयर्ड हुए थे ये भी आपकी स्कोर कार्ड पे मेंशन होता है, डिवाइड कर दिया हंड्रेड के साथ तो ये फिगर जो है मेरे सामने आ गई। अब दोबारा से मैंने क्या करना है, जितने कैंडिडेट्स अपीयर्ड हुए थे उनमें से ये फिगर को माइनस कर देना है, ठीक है। तो टोटल जितने कैंडिडेट्स अपीयर हुए थे उसमें मैंने इस फिगर को माइनस कर दिया तो मेरे पास 26 आ गया, मतलब मेरा जो All India Rank था वो 26 था। इस तरह से आप अपना भी All India Rank जो है फाइंड कर सकते हैं। और जो भी आपका All India Rank बनता है, अगर आपका ugc net जो क्लियर हुआ है तो आप comment box में ज़रूर बताइए कि आपका रैंक जो है वो क्या बनता है, ठीक है। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर कर दीजिए और इसके साथ ही हमारे channel MS Study Guru को subscribe भी कर लीजिए। Thank you.